Hello children, welcome to Ritu ma'am's online class. Dear children, आज हम आपकी क्लास सेकंड की इंग्लिश की टेक्स्ट बुक के लेसन नंबर 12 My House का सेकंड पार्ट करेंगे। बच्चों, आज हम इस पार्ट में एक्सरसाइज करने वाले हैं। लास्ट क्लास में बच्चों हमने फर्स्ट पार्ट में क्या किया था, देखो लास्ट क्लास में हमने इस लेसन की एक एक्टिविटी थी जो वो की थी। यहाँ पर जो डॉट्स थी उन्हें ज्वाइन किया था और पिक्चर को कलर किया था, है ना। देखो, और फिर हाउस बन गया था कलरफुल। और क्या किया था, इस लेसन को अच्छे से रीड किया था और इसकी हिंदी में ट्रांसलेशन भी की थी। तो बच्चों आज हम शुरू करेंगे एक्सरसाइज से। एक्सरसाइज में क्या है देखो बच्चों, सबसे पहले है वर्ड मीनिंग्स। तो बच्चों देखो, सबसे पहला है ब्यूटीफुल। ब्यूटीफुल मीन्स सुंदर। हाउस कैसा था? ब्यूटीफुल था ना, आशु का हाउस। और हमने भी तो कलर करके हाउस को ब्यूटीफुल बना दिया था। नेक्स्ट है लिव। लिव मीन्स रहना। लव, लव मीन्स स्नेह करना, प्रेम करना। किचन, किचन मीन्स रसोई घर। गार्डन, गार्डन का अर्थ होता है बगीचा। इन फ्रंट ऑफ के सामने, आउटसाइड बाहर। स्टोरी मतलब कहानी। चलो बच्चों अब आगे चलते हैं, कॉम्प्रिहेंशन में देखते हैं क्या एक्टिविटी दी हुई है। देखो यहाँ एक्टिविटी है, पहले इसे रीड कर लेते हैं क्या दिया हुआ है। Read the lesson again and complete the table given below. पाठ को दोबारा पढ़ो और नीचे दी हुई तालिका को पूरा करो। If a statement is true put a tick under true and if it is false put the tick under false. अगर स्टेटमेंट ट्रू है, सच मतलब सही है, तो टिक कहाँ लगाना है? ट्रू के नीचे। और अगर स्टेटमेंट गलत है, फॉल्स है, तो टिक कहाँ लगाना है? फॉल्स के नीचे। ये स्टेटमेंट्स दी हुई ना बेटा, उनको देखकर उन्हें पढ़ना है। अगर वो ट्रू है तो ट्रू के नीचे लगाना है टिक, अगर फॉल्स है तो फॉल्स के नीचे यहाँ टिक लगाना है। फॉल्स लिखा है, ये ट्रू लिखा है। One has been done for you, एक आपके लिए किया गया है, देखो ये वाला किया हुआ है। आशूज हाउस इज ब्यूटीफुल। देखो लेसन तो आपको रीड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको लेसन अभी भी याद नहीं है तो आप पहले वाली वीडियो, इसका फर्स्ट पार्ट, इस चैप्टर का फर्स्ट पार्ट आप देख सकते हैं और उसे अच्छे से देख लेना, समझ लेना कि लेसन में क्या है। तो बच्चों देखो लिखा है Ashu's house is beautiful, Ashu का घर सुंदर है। तो बताओ सुंदर है ना?
कह रहा था ना वो, क्या कह रहा था Ashu? It is a beautiful house. तो आशु का घर कैसा है? सुंदर है, ट्रू है यह, तो यहाँ टिक लगा दिया है। नेक्स्ट है there are four members in his family. उसके परिवार में चार सदस्य हैं। तो बताओ कितने सदस्य थे आशु के परिवार में? उसके ग्रैंड पेरेंट्स, दादा दादी, फादर मदर, चार हो गए ना। दो तो ग्रैंड पेरेंट्स मतलब दादा दादी, दो माता पिता, चार हो गए, एक भाई और एक बहन, दो और हो गए, छह हो गए, और सातवां आशु। तो देखो चार तो नहीं है ना, चार से ज्यादा है, तो स्टेटमेंट क्या है ये? फॉल्स है। हम क्या टिक लगाएंगे? फॉल्स के नीचे टिक लगा देंगे। नेक्स्ट है his father is a teacher. उसके पिताजी एक अध्यापक हैं। तो बताओ is it true और फॉल्स? ये ट्रू है या फिर फॉल्स है स्टेटमेंट? ट्रू है। आशु के पिताजी क्या हैं? टीचर हैं। There is a small tree near his house. उसके घर के पास एक छोटा पेड़ है। बताओ घर के पास क्या था? छोटा गार्डन तो है उसके घर के सामने, परंतु जो पेड़ है घर के बाहर वो बड़ा है, बिग नीम ट्री है ना। तो it is a false statement, यह फॉल्स स्टेटमेंट है। तो यहाँ टिक लगाएंगे फॉल्स के नीचे। His mother is a doctor. उसकी माताजी एक चिकित्सक है, डॉक्टर है। तो बताओ उसकी माताजी क्या है? नर्स है। Then it is a false statement. False statement है ना ये है, तो कहाँ टिक लगाएंगे? फॉल्स के नीचे यहाँ। चलो ये एक्टिविटी कंप्लीट हो गई। नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। On page number 102 vocabulary portion में देखो क्या एक्टिविटी दी हुई है बच्चों। You have to match the persons with the tools they use. आपको इन व्यक्तियों को इन तस्वीरों से मैच करना है। कौन सी तस्वीर से? इन तस्वीरों में यह देखना है कि कौन सा टूल, कौन सा उपकरण ये व्यक्ति यूज़ करते हैं। जो व्यक्ति जोन सा उपकरण यूज़ करता है, उपयोग करता है, उस तस्वीर से मिलाना है उस व्यक्ति को। तो देखो बच्चों, सबसे पहले है कौन है ये? टेलर, दर्जी। दर्जी क्या यूज करता है? देखो यहाँ देखो, कैमरा नहीं, वो तो फोटोग्राफर यूज करता है।
स्टेथोस्कोप नहीं, ये कौन यूज करता है? डॉक्टर। देखो ये रहा डॉक्टर। हैमर, हथौड़ा नहीं, वो कौन यूज करता है हथौड़ा? हथौड़ा तो टिंकर यूज करता है, ठठेरा। निडल, सुई, हम्म, सुई हो सकता है ना। नेक्स्ट और देख लेते हैं। व्हील, पहिया, नहीं तो कौन सा यूज करता है दर्जी? सुई, है ना। तो सुई को किससे मैच कर देंगे हम? टेलर से। तो देखो बच्चों, नीडल को, नीडल क्या होती है? सुई, लिखा है ना नीडल। नीडल को किससे मैच करेंगे? टेलर से। ये रहा टेलर। देखो यहाँ पर दिया हुआ है, नीचे साइन दिया हुआ है ना, ये ट्रायंगल बनाया हुआ है, यहाँ से हमें मिलाना है, लिखा है ना सामने नीडल। आप नेक्स्ट देखो पोटर। पोटर क्या होता है? पोटर मीन्स कुम्हार, कुम्हार को पोटर कहते हैं। देखो यह कुम्हार है ना, घड़े बना रहा है। तो देखो कुम्हार क्या यूज करता है? कैमरा भी नहीं, स्टेथोस्कोप भी नहीं, हैमर हथौड़ा भी नहीं। आगे देखो व्हील, पहिया। देखो पहिए पर ही तो घुमाता है ना वो चाक को, तो इसे मैच कर देंगे पोटर से, ठीक है। देखो मैच कर दिया है। नेक्स्ट है डॉक्टर। डॉक्टर क्या यूज करता है? स्टेथोस्कोप। अब फोटोग्राफर, कैमरा है ना, वो तो हमने पहले ही देख लिया था, तो मैच कर देंगे। नेक्स्ट है टिंकर। अब बचा है हथौड़ा, टिंकर को मैच कर देंगे किससे? हैमर से।
तो बच्चों आज के लिए इतना ही। बाकी सभी वीडियोस देखने के लिए, इस लेसन के सभी पार्ट्स और अपने बाकी सब्जेक्ट्स की वीडियोस देखने के लिए आप मेरे channel Educational Vibes with Ritu Malik An Educator पर जाकर देख सकते हैं और ऑनलाइन स्टडी कर सकते हैं। और हाँ बच्चों, अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और उसी के साइड में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे और आप ऑनलाइन स्टडी करते रहें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बच्चों।